Hello friends, welcome to our YouTube channel STUDY PRE QUESTIONS। Friends, इस वीडियो में हम jssc का जो इंटर लेवल का वैकेंसी निकला है टाइपिंग पोस्ट के लिए, उसका nagpuri syllabus को डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि सिलेबस में क्या-क्या है और कौन सा बुक पढ़ना होगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारा चैनल STUDY PRE QUESTIONS को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को ध्यान से देखिएगा, क्योंकि हमेशा कन्फ्यूजन बना रहता है सिलेबस को लेकर, इसलिए आपको वीडियो को ध्यान से देखना है। तो चलिए देखते हैं कि क्या-क्या पढ़ना है nagpuri में। तो nagpuri का जो सिलेबस है उसको दो भागों में बांटा गया है। तो पहला है जिसमें व्याकरण। व्याकरण में क्या पढ़ना है तो वर्ण, संज्ञा, सर्वनाम, लिंग, वचन, कारक, विशेषण, क्रिया विशेषण, काल, धातु, क्रिया, वाक्य, अव्यय, उपसर्ग, प्रत्यय, समास, अनेक शब्दों के बदले एक शब्द, विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द, समानार्थी शब्द। तो ये जो सिलेबस है ये intermediate हो चाहे ग्रेजुएट लेवल हो, जो कि jssc CGL निकला हुआ है, या मैट्रिक लेवल का एग्जाम हो जैसे अभी निकला हुआ है उत्पाद सिपाही का, तो ये सारे में ये जो ग्रामर पोर्शन है कॉमन है, सेम है। तो आप अगर सभी एग्जाम भरे हैं फिर भी आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि ये सिलेबस सेम है। उसके बाद दूसरा साहित्य है। तो nagpuri लोक साहित्य में क्या पढ़ना है, लोकगीत, लोक कथा, बुझव्वल, कहावत और मुहावरे। तो ये nagpuri लोक साहित्य भी सीजीएल में है, सेम टू सेम वही सिलेबस है। तो ये भी जो लोग सीजीएल का तैयारी कर रहे हैं वो लोग इसको पढ़ चुके होंगे। इसके अलावा है लोकगीत में वही फगुआ, डमकच, अंगनई, मर्दानी झूमर, बंगला झूमर, उदासी, पावस, लहसुआ, झुमटा, ये सब। तो ये सब हम पहले करा चुके हैं। तो ये सब इंटर हो, मैट्रिक हो या ग्रेजुएट लेवल का हो, सब में सेम है। तो अब कहाँ पर चेंजिंग है, तो ये दो पोर्शन जो है बिल्कुल सेम है, intermediate में भी और ग्रेजुएट में भी और इंटर ये मैट्रिक लेवल में भी। अब लोक कथा में वन हरनी कर बेटा पढ़ना है, जो कि ग्रेजुएट लेवल में भी था। तो ये एक लोक कथा है जो कॉमन है दोनों में, वन हरनी कर बेटा, जो कि ग्रेजुएट लेवल में है। इसमें नया क्या पढ़ना है आपको, बुधू भंडारी पढ़ना है, भाई बहन पढ़ना है और बालमाइत रानी पढ़ना है। देखिए ये तीन लोक कथा आपको बच रहा है, बुधू भंडारी, भाई बहन और बालमाइत रानी। बहुत से लोग कंफ्यूजन करते हैं भाई बहन और सात भाई एक बहन, दोनों अलग-अलग कहानी है, इसलिए बहुत से लोग कमेंट करते हैं कि सर इसमें तो ऐसा है, इसमें तो ऐसा है। सात भाई एक बहन अलग कहानी है और भाई बहन अलग कहानी है, लोक कथा है, तो दोनों अलग-अलग है। इसमें हम जो लोक कथा है उसको कवर करेंगे, जो छूटा हुआ है वन हरनी का बेटा करा चुके हैं, वैसे फिर से करा देंगे। तो बुधू भंडारी, भाई बहन और बालमाइत रानी, ये तीन लोक कथा है जो हमको अलग से पढ़ना है। और सबसे महत्वपूर्ण बा-, बात कि इसमें बनफूल भाग एक पढ़ना है। जिस तरह से टेंथ लेवल में मंजर पढ़ना था और बनकेवरा पढ़ना था, jssc CGL या ग्रेजुएट लेवल में बनकेवरा पढ़ना है। उसी तरह से इसमें क्या पढ़ना है, बनफूल भाग एक पढ़ना है, जो कि नागपुरी गद्य पद संग्रह है। तो देखिए बुक का ही नाम रहता है गद्य एवं पद संग्रह, इसमें भी वैसा ही है, कहानी है, कुछ निबंध है और इसमें तो एक लोक कथा भी है। बनफूल भाग वन में एक लोक कथा भी है। तो फिर से मत बोलिए कि सर गद्य और पद ही केवल पढ़ना है, बुक में जितना है बनफूल भाग एक में वो सारा पढ़ना होगा, मंजर में जितना है सारा पढ़ना होगा, या तो आपको जो बनकेवरा है उसमें जो भी है वो सारा पढ़ना होगा। तो मैं इसमें इंटर लेवल का जो टाइपिंग पोस्ट के लिए है उसमें क्या पढ़ना है, बनफूल भाग एक। और आने वाला जो भी वैकेंसी आएगा इंटर लेवल में, बिना नॉन टाइपिंग पोस्ट में भी आएगा, तो उसमें भी सेम सिलेबस रहेगा। तो अभी इसको अच्छे से तैयारी कीजिएगा, तो आने वाला जो भी एग्जाम होगा इंटर लेवल का उसमें आप अच्छे से कर सकते हैं। तो बस तैयारी में लग जाना है आपको। इसमें आपको बनफूल भाग एक ले लेना है। पुस्तक हम आपको दिखाते हैं कैसा है। ये है बनफूल भाग एक। देखिए नागपुरी गद्य एवं पद संग्रह, बुक का नाम ही होता है गद्य एवं पद संग्रह। तो उसमें बेकार में क्वेश्चन करते हैं कि सर गद्य और पद केवल पढ़ना है, गद्य एवं पद का माने पूरा बुक हो गया। यह है, इसका प्राइस लगभग सौ रुपया है, रांची में अवेलेबल है, बहुत सा जिला में अभी नहीं है। इसके अंदर में क्या क्या है तो देखिए इसके अंदर में आपको है कविता, यानी कि पद भाग। कितना कविता पढ़ना है तो बीस कविता पढ़ना है, जिसमें कि फुलवारी एक लोकगीत है। इसमें बीस कविता आपको पढ़ना है, जो कि बनकेवरा में बत्तीस कविता पढ़ना था, तो इसमें कितना पढ़ना है, बीस पढ़ना है। इसके अलावा कहानी, निबंध, लेख और लोक कथा। देखिए इसमें एक लोक कथा भी है, सोना कर केस। इसका राइटर का नाम भी बहुत बार पूछा जाता है, तो सोना कर केस इसमें एक लोक कथा भी है। तो ये सारा पढ़ना है, इसमें कहानी है, निबंध है, लेख है, तो आपको ये सारा चीज़ पढ़ना है। तो एक बार दोहरा देते हैं, कन्फ्यूजन ना हो। व्याकरण पढ़ना है जो कि सेम है, साहित्य में वही लोक साहित्य पढ़ना है भुवनेश्वर अनुज जी का, फिर लोकगीत में वही है जो कि पहले भी बता चुके हैं। लोक कथा में आपको चार लोक कथा पढ़ना है, वन हरनी का बेटा, बुधु भंडारी, भाई बहन और बलमाइत रानी। इसके अलावा बनफूल पढ़ना है भाग एक, पूरा पढ़ना है बनफूल इस तरह से। और बनफूल में क्या क्या है तो बीस कविता है और चौदह चौदह कहानी है, जिसमें कि कहानी है, निबंध है और लोक कथा भी है। तो ये तो हो गया सिलेबस। इसका क्लास जो भी होगा, अब मेरा ऐप जो है study pre question, study pre question का ऐप में होगा। जो भी क्लास होगा वो STUDY PRE QUESTION का ऐप में होगा। डेमो क्लास यूट्यूब में अपलोड होगा, आप वहां से देख सकते हैं। अगर आपको पसंद आता है तो आप क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा ऐप होगा STUDY PRE QUESTION में, उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे दे रहे हैं और उसमें आपको क्लास कराया जाएगा। उसके अलावा प्रत्येक चैप्टर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराया जाएगा, चाहे ये बुक का हो बनफूल हो, चाहे ग्रामर हो, चाहे लोक साहित्य हो, चाहे लोकगीत हो, चाहे लोक कथा हो, इन सारा का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा ज़्यादा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराया जाएगा ताकि आपको एग्जाम में कोई प्रॉब्लम ना हो। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। और अभी भी कोई आपको कन्फ्यूजन है सिलेबस को लेकर तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Thanks for watching.